फाइनल दोस्तों शाहरुख खान की फिल्म किन में उनकी बेटी सुहाना खान को भी कास्ट किया गया है। बाद में इसमें बदलाव किया गया और रिपोर्ट्स के मुताबिक मेकर्स का मानना है कि वास्तुकला और विरासत के नजरिये से बुड़ापेस्ट ज्यादा रिच शहर है। यहां की एतिहासिक इमारते फिल्म के इंटेंस स्टोरी लाइन के बैकड्रॉप पर अच्छी प्लूव को सिलेक्ट कर रही हैं जिसमें ज्यादा तर एक्शन फिल्में ही होगी। वही दोस्तों शाहरूः की कमपणी की तरफ से बताया गया है वो रोमांटिक फिल्में नहीं करेंगे अब सिर्फ शाहरूः एक्शन फिल्मों को साइन करने वाले हैं, खबरों की माने तो तीन बड़ी फिल्में शाहरूख करेंगे जिनको वो अननौस्मिंट करने वाले हैं। इसके अलावा तीन बड़ी फिल्म शाहरूख खान के हाथ लगी है, जिनका अभी अननौस्मिंट नहीं हुआ है। उस्तो शाहरुख खान के लिए पिछला साल 2023 ब्लॉकबस्टर रहा, उन्होंने अपनी सभी फिल्मों से करोर का बिजनिस किया, जहां किंग खान ने साल की शुरुवात सिधार्थ आनंद की पठान और उसके बाद एटली की जवान की रिलीज के साथ की और साल का अंत मार हिरानी की डंकी के साथ किया, और अब इसके बाद वह अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट में लग गए हैं, फिल्हाल की अपडेट के मुताबिक किंग खान इस बात से बेहत खुश हैं कि उनका साल कैसा गुजरा।